तो हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ YouTube पर आप पहला वीडियो कैसे अपलोड करेंगे। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम एक नया चैनल क्रिएट करते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि नया चैनल में वीडियो कैसे अपलोड करते हैं, टाइटल कैसे लगाते हैं, डिस्क्रिप्शन कैसे लगाते हैं, thumbnail कैसे लगाते हैं। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप YouTube पर एक नया चैनल क्रिएट करके रखे हो और अभी तक अपने चैनल पर एक भी वीडियो अपलोड करके नहीं रखे हो तो आप पहला वीडियो अपने चैनल पर कैसे अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। अगर आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम कर सकते हैं, फेसबुक पर भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको youtube को ओपन कर लेना है। तो मैं अपने youtube को ओपन कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं youtube को ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ आपको एक लोगो दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। फिर आपको इस एरो पर क्लिक कर लेना है। तो मैं ये वाले एरो पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आप किस वाले चैनल पर वीडियो को अपलोड करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अनिल टेक वाले चैनल पर वीडियो को अपलोड करना चाहता हूँ, तो ये वाले चैनल को मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। जैसे कि अभी आप देख सकते हो पहले से सेलेक्ट था, लेकिन मैं आपको बताने के लिए फिर से आपको बताया हूँ। नीचे तरफ आपको एक प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, अपलोड ए वीडियो पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। उसके बाद आपको अपने वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं ये वाले वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। तो मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको अपलोड पर क्लिक कर लेना है। तो मैं अपलोड पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। जैसे कि नीचे तरफ आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक कर लेना है। फिर इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अभी एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं यूअर वीडियो पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है।
तो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका वीडियो दिखाई देगा जो YouTube पर अभी अपलोड हो रहा है।
तो अभी आप देख सकते हो ये अपलोड हो गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, वाई टी स्टूडियो को ओपन कर लेना है जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। तो इसको डाउनलोड आपको कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ वाई टी स्टूडियो पर। तो वाई टी स्टूडियो ओपन हो गया है, अभी आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। उसके बाद जो अभी आप अपलोड किए हो ये आपको दिखाई देगा नीचे तरफ। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। फिर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। उसके बाद आपको पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर लेना है। तो मैं पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है। जैसे कि अभी आप देख सकते हो टाइटल, डिस्क्रिप्शन ये आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम अपने वीडियो पर लगाने वाले हैं thumbnail.
तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर तरफ आपको एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। उसके बाद आपको कस्टम thumbnail पर क्लिक कर लेना है। तो मैं कस्टम thumbnail पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ गया है। उसके बाद आप को अपना thumbnail सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि अभी मैं सेलेक्ट कर लिया हूं। उसके बाद आपको क्या करना है, डन पर आपको क्लिक कर लेना है। ऊपर तरफ आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है।
तो अभी आप देख सकते हो मेरे वीडियो पर लग गया है thumbnail.
उसके बाद आपको क्या करना है, टाइटल पर क्लिक कर लेना है, क्योंकि टाइटल भी लगाना है आपको अपने वीडियो पर। तो टाइटल के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। और जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाकर रखे हो उसी से रिलेटेड आपको टाइटल लिखना है। तो जैसे कि मैं इसमें पेस्ट कर देता हूं पेस्ट के ऑप्शन पर। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो जिस टॉपिक पर मेरा वीडियो है उसी से रिलेटेड जो टाइटल भी लगाया हूं, जैसे कि अभी आप देख सकते हो। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर लेना है। तो मैं राइट पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको अपने वीडियो पर डिस्क्रिप्शन लगाना है। तो मैं पहले से लगा कर रखा हूं, इसको मैं आपको दिखाने वाला हूं।
तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में किस प्रकार डिस्क्रिप्शन लगा कर रखा हूँ, आपको भी इसी प्रकार आपको लगाना है, जिससे आपका जो चैनल है ये ग्रो हो सके या सर्च में आ सके।
तो इसी प्रकार आपको भी अपने न्यू चैनल में इस प्रकार आपको टैग लगाकर रखना है जिससे सर्च में आ सके। तो अभी आप देख सकते हो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में किस प्रकार टैग लगाकर रखा हूँ, क्या क्या मैं लगा कर रखा हूँ, इसको सब चीज़ को आप देख सकते हो और इसी प्रकार आप भी अपने न्यू चैनल में लगा सकते हो।
उसके बाद आपको बेक कर लेना है। तो मैं बेक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। फिर आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आ गया है, जैसे कि अभी आप देख सकते हो।
तो जैसे ही आपका वीडियो कंप्लीट हो जाएगा, जैसे कि thumbnail, टाइटल, डिस्क्रिप्शन सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको पब्लिक कर देना है, जिससे लोगों के पास आपका वीडियो चले जाएगा। तो मैं अभी अनलिस्टेड कर दिया हूँ। मैं आपको और कुछ बताने वाला हूँ। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है, जैसे कि आपको नीचे तरफ दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको no it's not made for kid पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लिया हूँ। आप अपने वीडियो को बच्चे के लिए नहीं बनाया है, इसलिए आपको इस पर टिक कर लेना है। तो मैं इस पर पहले से टिक करके रखा हूँ। उसके बाद आपको बेक कर लेना है। तो जैसे कि अभी बेक कर लिया हूँ, उसके बाद नीचे तरफ आपको टेक का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ऐड टेक्स्ट पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है।
अगर आप अपने वीडियो पर टैग लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, जैसे कि मैं अभी लगा चुका हूं। आप अपने वीडियो से रिलेटेड ही टैग लगा सकते हैं, जैसे कि मैं अभी लगाया हूं। तो इसी प्रकार आप भी अपने न्यू चैनल पर इस प्रकार आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग सब कुछ आप लगा सकते हो।
उसके बाद सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, इसको बेक कर लेना है। तो मैं इसमें बेक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है।
तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ एक सेव का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो काम है ये कंप्लीट हो गया है।
तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताया हूँ और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। थैंक्स।